भूविज्ञान के सभी विद्यार्थियों को मेरा नमस्कार। मैं Narendra singh shekhawat, सहायक आचार्य भूविज्ञान विभाग, राजकीय मीरा कन्या महाविद्यालय। विद्यार्थियों, आज हम भूवैज्ञानिक समय सारणी के बारे में अध्ययन करेंगे। पिछले लेक्चर में भी हमने, जो कि भाग एक के रूप में था, उसमें हमने भूवैज्ञानिक समय सारणी के बारे में विस्तार से चर्चा की। आज हम उससे आगे की चर्चा करेंगे। पूर्व के लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि पृथ्वी की आयु चार अरब साठ करोड़ वर्ष है तथा पृथ्वी पर उपस्थित सर्वाधिक प्राचीन चट्टान तीन पॉइंट आठ बिलियन ईयर्स पुरानी है, यानी तीन करोड़ अस्सी वर्ष, अस्सी लाख वर्ष पुरानी। पृथ्वी पर तीनों प्रकार की चट्टानें जैसे आग्नेय, अवसादी तथा कायांतरित पाई जाती हैं। ये चट्टानें पूरे विश्व में अलग-अलग समय पर अलग-अलग जगहों पर बनती हैं। वो कब बनी, वह उस कालखंड को क्या नाम दिया गया जिस कालखंड में इसका निर्माण हुआ, इसी पर भूवैज्ञानिक समय सारणी आधारित है। विद्यार्थियों, सबसे पुराना कालखंड जो चट्टानों के निर्माण से पहले का है उसे हम हेडन कहते हैं। उस काल में किसी प्रकार की चट्टान का निर्माण नहीं हुआ और उस हेडन कालखंड के बाद अलग-अलग कालखंड में अलग-अलग प्रकार की चट्टानें बनी। उन कालखंडों कालखंडों को भूवैज्ञानिक समय सारणी में क्लासिफाई किया गया है। बड़े तौर पर हिंदी में इन्हें महाकल्प तथा अंग्रेजी में ईरा या इराथम कहते हैं। सर्वाधिक पुराना ईरा जो है उसे हम प्री कैम्ब्रियन ईरा कहते हैं, पूर्व कैम्ब्रियन महाकल्प कहते हैं या पुराजीवी महाकल्प भी इसे कह सकते हैं। इसके बाद का महाकल्प पेलियोजोइक या पुराजीवी महाकल्प कहलाता है।
इससे यंगर जो नीचे से तीसरा महाकल्प है, उसे विद्यार्थियों मिसोजोइक अथवा मध्यजीवी महाकल्प कहते हैं। मीसोजोइक के ऊपर तथा सबसे नवीनतम महाकल्प नवजीवी या नूतन जीवी महाकल्प, जिसे अंग्रेजी में सिनोजोइक ईरा कहते हैं। विद्यार्थियों, इन चारों ईरास को अलग-अलग भागों में वापस विभेदित किया गया है। उसके आधार पर पूरी भूवैज्ञानिक समय सारणी को विभाजित किया जाता है। सबसे ओल्डेस्ट प्री कैम्ब्रियन ईरा को दो भागों में विभक्त किया गया है। सबसे पहला है आद्यजीवी या आर्कियन एज की चट्टानें, इन्हें कहते हैं। इससे नवीन प्रागजीवी या प्रोटेरोजोइक के रूप में विभेदित किया जाता है। प्री कैम्ब्रियन ईरा को दो भागों में, जिसे अंग्रेजी में आर्कियन तथा प्रोटेरोजोइक में बांटा जाता है। आर्कियन निचला भाग है जो कि प्री कैम्ब्रियन ईरा का सबसे प्राचीनतम भाग, इसमें प्री कैम्ब्रियन ईरा की सबसे प्राचीन चट्टानें पाई जाती हैं, जबकि प्री कैम्ब्रियन ईरा का नवीनतम भाग जो कि आर्कियन के ऊपर पाया जाता है उसे प्रोटेरोजोइक कहते हैं। प्री कैम्ब्रियन ईरा के ऊपर दूसरा जो ईरा है जिसे हमने पेलियोजोइक या पुराजीवी महाकल्प कहा, इसे हम अन्य शब्दों में प्राइमरी रॉक्स भी कहते हैं। पेलियोजोइक ईरा में पाई जाने वाले चट्टानें हैं उन्हें प्राइमरी रॉक्स भी कहा जाता है। पेलियोजोइक ईरा को विद्यार्थियों छह पीरियड या कल्पों में बांटा गया है। सबसे नीचे कैम्ब्रियन पीरियड या कैम्ब्रियन काल की चट्टानें हैं। कैम्ब्रियन से ऊपर ओर्डोविशियन पीरियड की चट्टानें, ओर्डोविशियन के ऊपर साइलूरियन काल की चट्टानें, साइलूरियन से ऊपर डिवोनियन काल की चट्टानें आती हैं। डिवोनियन काल के ऊपर कैम्ब्रियन कार्बोनिफेरस काल की चट्टानें सम्मिलित की जाती हैं तथा सबसे नवीनतम भाग पेलियोजोइक ईरा का पर्मियन पीरियड कहलाता है या पर्मियन काल की चट्टानें उन्हें कहते हैं। पेलियोजोइक महाकल्प को छः पीरियड्स या कल्पों में बांटा गया है, जो ऊपर से नीचे से ऊपर अगर हम चलें, यानी कि ओल्डेस्ट टू यंगेस्ट जब हम चलते हैं तो उसे क्या कहते हैं? Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous तथा पर्मियन पीरियड के रूप में विभेदित करते हैं। आप इसे कॉस डी सी पी से भी याद कर सकते हैं विद्यार्थियों। सी का मतलब Cambrian, cos C O S cos, O for Ordovician, S for Silurian, cos D C P, D मतलब डेवोनियन, सी मतलब कार्बोनिफेरस और पी मतलब पर्मियन। पेलियोजोइक के बाद में जो तीसरा महाकल्प था उसे मध्यजीवी या मिसोजोइक के रूप में हमने डिफाइन किया था। उसको तीन भागों में सब डिवाइड किया जाता है। मिसोजोइक महाकल्प को तीन भागों में इस प्रकार बांटते हैं। सबसे नीचे से ऊपर की ओर, यानी कि सबसे जो ओल्डेस्ट है उसे कहते हैं ट्रायसिक कालखंड की चट्टानें। इसके ऊपर है जो मध्य मिसोजोइक का जो मध्यवर्ती भाग है उसे कहते हैं जुरासिक कालखंड की चट्टानें। जुरासिक वर्ड आपने हॉलीवुड की फिल्म जुरासिक पार्क में भी सुना होगा, जो इसी नाम पर आधारित है। उसके बाद में कई सीरीज़ ऑफ फिल्म्स का निर्माण भी इस पर किया गया है। तथा मीसोजोइक कालखंड में सबसे नवीनतम जो काल है उसे क्रिटेशियस काल हम कहते हैं। अर्थात मीसोजोइक को ट्रायसिक, जुरासिक, क्रिटेशियस में विभेदित किया गया है। मध्यजीवी महाकल्प के ऊपर जो चौथा महाकल्प है उसे नूतन जीवी या नवजीवी या इंग्लिश में हम सीनोजोइक इरा भी कहते हैं। उसको दो भागों में बांटा जाता है। सीनोजोइक इरा को दो भागों में हम बांटते हैं।
पेलियोजोइक को विद्यार्थियों हमने प्राइमरी रॉक्स के रूप में परिभाषित किया था। विद्यार्थियों मीसोजोइक को सेकेंडरी रॉक्स कहते हैं। सिनोजोइक को आगे टर्शरी और क्वाटरनरी पीरियड्स में बांटा गया है और इन टर्शरी और क्वाटरनरी पीरियड्स को भी आगे उप विभाजित किया जाता है। जो सिनोजोइक ईरा है उसका जो टर्शरी जो पीरियड है उसका आगे विभाजन पाँच भागों में उप विभाजित उसे किया जाता है, जो नीचे से ऊपर की ओर क्रमशः इस प्रकार है। सबसे नीचे है पेलियोसिन, इयोसिन, ओलिगोसिन, मायोसिन तथा प्लायोसिन। इनमें से विद्यार्थियों पेलियोसिन, इयोसिन तथा ओलिगोसिन जो नीचे से ऊपर की ओर क्रम से जो फर्स्ट थर्ड हैं, पेलियो, इयो तथा ओलिगोसिन को हम पेलियोजीन चट्टानें कहते हैं। इसके ऊपर जो मायो तथा मायोसिन तथा प्लायोसिन को हम नियोजीन चट्टानें कहते हैं। अर्थात टर्शरी जो पीरियड है, जो सिनोजोइक ईरा का विभाजित है आगे नीचे, उसे आगे हम फर्दर टू फोल्ड डिवीजन उसका किया गया है। प्रथम तीन चट-, तीन को हम कहते हैं पेलियोजीन चट्टानें और उसके ऊपर वाली दो चट्टानों को हम कहते हैं नियोजीन चट्टानें। पेलियोजीन निचला भाग है जिसमें हम पेलियोसिन, इयोसिन व ओलिगोसिन को सम्मिलित करते हैं तथा नियोजीन ऊपरी या नवीनतम भाग है टर्शरी का, जिसमें हम मायोसिन तथा प्लायोसिन को सम्मिलित करते हैं। ये यंगर एज की चट्टानें हैं। अर्थात पाँच भागों से मिलकर टर्शरी पीरियड बना है। पेलियोजीन के तीन भाग और नियोजीन के दो भाग। ये टर्शरी के पाँच भाग सिनोजोइक्स का निचला भाग बनाते हैं। इसके ऊपर जो कंपैरेटिवली यंगर रॉक्स होती हैं उन्हें क्वाटरनरी या चतुष्क कल्प की चट्टानें बोलते हैं।
विद्यार्थियों, क्वाटरनरी या चतुष्कल्प की चट्टानों को हम आगे दो भागों में बांटते हैं, जिसे हम प्लिस्टोसीन और होलोसीन कह, कहते हैं या उसमें विभाजित किया जाता है। अर्थात क्वाटरनरी का सबसे नवीनतम, क्वाटरनरी की सबसे नवीनतम चट्टानें हैं, उन्हें हम दो भागों में विभक्त करते हैं। निचला भाग प्लिस्टोसीन तथा नवीनतम भाग होलोसीन कहलाता है। ये पूरी भूवैज्ञानिक समय सारणी संपूर्ण चट्टानों को एक टाइम फ्रेम में वर्गीकृत करती है। इसमें चट्टानों का अध्ययन नीचे से ऊपर की ओर किया जाता है, यानी जो ओल्डेस्ट चट्टान है उसका अध्ययन हम सबसे पहले करते हैं तथा नवीनतम चट्टान को सबसे बाद में पढ़ते हैं। इसके बाद में एक समरी आपको बता बता दूं मैं कि भूवैज्ञानिक समय सारणी में महाकल्प चार हैं, प्री कैम्ब्रियन, पेलियोजोइक, मीसोजोइक तथा सिनोजोइक। प्री कैम्ब्रियन महाकल्प को दो भागों में हमने बांटा, निचला भाग था आर्कियोजोइक और ऊपरी भाग था प्रोटेरोजोइक। आर्कियोजोइक को हम आर्कियन भी कहते हैं। दूसरा महाकल्प था पेलियोजोइक, जिसको हमने छह भागों में बांटा। नीचे से ऊपर की ओर चलते हुए Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous तथा पर्मियन। इन छह भागों में हमने पेलियोजोइक महाकल्प को बांटा। उस, उसके पश्चात तीसरा महाकल्प है मीसोजोइक, जिसमें ट्रायसिक पीरियड, जुरासिक पीरियड तथा क्रिटेशियस पीरियड को हमने सम्मिलित किया। नवीनतम महाकल्प सिनोजोइक था, जिसे दो पीरियड में हमने बांटा, टर्शरी पीरियड तथा क्वाटरनरी सबसे नवीनतम पीरियड। टर्शरी पीरियड को हमने आगे फिर पांच इपोक के अंदर बांटा, जो कि नीचे से ऊपर की ओर इस प्रकार हैं: Paleocene, Eocene, Oligocene, Miocene, Pliocene. इन पांच में हमने टर्शरी काल की चट्टानों को बांटा। सबसे नवीनतम चट्टानें थी क्वाटरनरी की, जिन्हें हम जिसे हमने प्लिस्टोसिन तथा होलोसिन में बांटा। विद्यार्थियों, आज इस लेक्चर में इतना ही।
इसके आगे की चर्चा हम कल के लेक्चर में करेंगे। धन्यवाद।